सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार bankpur by exampur पर। तो दोस्तों आठ बज चुके हैं और हम लोग एनालिसिस लेकर आ चुके हैं आपके करंट अफेयर की, जिसमें हम लोग डिटेल में एनालिसिस करते हैं कि किस करंट अफेयर से क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, किस करंट अफेयर का क्या आपके आगे वाले एग्जामिनेशन में क्या संभावित प्रश्न होंगे। तो फटाफट से हम लोगों के साथ जुड़ते चले जाइए bankpur by exampur पर। तो देखिए यहाँ पर हमने भी आवाज चेक कर ली है, है ना? अरे यार, तो देखिए बिल्कुल यार एकदम परफेक्ट आवाज आ रही है भाई, बहुत बढ़िया। तो फटाफट से सभी लोग आ जाइए, सभी लोग जुड़ जाइए। छोटू, अंजुल, शिवानी, शीलू, पीताम्बर, अवंतिका, फटाफट से आ जाइए दोस्तों। और यहाँ पर सबसे पहले bankpur by exampur को सब्सक्राइब कर ले और हमारे वीडियो को शेयर कर ले। बहुत बढ़िया। देखिए हम, हमने भी शेयर करना स्टार्ट कर दिया है, आप भी इसे शेयर कर डालिए, आप भी इसे दोस्तों शेयर कर डालिए, ठीक है। चलिए फटाफट सब लोग इसे शेयर कर डालिए, सब लोग इसे शेयर कर डालिए दोस्तों, जहां भी आपकी रीच हो इसे पहुंचा दीजिए। चलिए चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज के मोटिवेशनल कोट के साथ कि when it hurts observe life is trying to teach you something. जब आपको कोई चीज दुख दे रही है तो उसे महसूस कीजिए कि ये आपकी जिंदगी की एक नई शुरुआत है, एक नई सीख देने की कोशिश कर रही है। जब भी आपको कोई तकलीफ दे तो वहां से कुछ लेसन लेने की कोशिश कीजिए, हर फेलियर से कुछ सीखने की कोशिश कीजिए और दोस्तों वो एक नई शुरुआत हो सकती है। जैसे कि अगर देखा जाए तो इस कोरोना के फेज में कई लोग बर्बाद हो रहे हैं, इस बर्बादी में भी लोग एक नए ऑप्शन की तलाश में हैं, एक नई तरीके की थॉट डेवलप हो रही है कि भाई इस तरीके से नहीं चल पा रहा है तो कैसे हम बिना कांटेक्ट किए कैसे हम अपनी सर्विसेज को आ, आम जनता तक पहुंचा सकते हैं, चाहे एफएमसीजी की बात हो, चाहे आपकी दुकानों की बात हो, चाहे एजुकेशन की बात हो। तो दोस्तों इसीलिए यहाँ पर ये हर जो है चैलेंज जो है आपकी जिंदगी का एक बहुत ही बड़ा सबक बनता है। ऑडियो विजुअल हेरिटेज के लिए world day, the world day for audio, audio visual heritage हर साल 27 अक्टूबर को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट डे पे थोड़ी बात कर लेते हैं। यह दिन रिकॉर्ड किए गए ध्वनि और दृश्य श्रव्य दस्तावेजों के महत्व और संरक्षण जोखिमों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है।
आइए दोस्तों आज के दिन की शुरुआत करते हैं आज के प्रश्न से, आज के पहली आ, से। सीलू कह रहे सर तबीयत कैसी है? गुड मॉर्निंग जिया। तो सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। कौजल, विकास, विजय, जागृति, सब लोग यार एक बार शेयर कर दो। पीहू, रिया, फाल्गुनी, आदित्य, सभी लोग। तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर ए, आ, किसी का कोई क्वेश्चन था वो ऊपर चली गई। शिवानी बिल्कुल तबीयत ठीक है, तबीयत ठीक है, पहले से ठीक है, है ना, तबीयत ठीक है। 35 देशों में विश्व वैश्विक सर्वेक्षण में शिक्षकों के लिए सबसे सकारात्मक रैंकिंग में भारत का कौन सा स्थान है? India got which rank for most positive about teachers? Most positive about teachers दोस्तों, टीचर्स के लिए मोस्ट पॉजिटिव जो है इन 35 कंट्री ग्लोबल सर्वे, 35 देशों का ये सर्वे हुआ है, इसमें आपको बताना है कि कौन सा स्थान भारत को मिला है। तो बिल्कुल यहां भारत को जो स्थान मिला है वो है डी, यानी सिक्स्थ रैंक मिली है, छठी रैंक मिली है भारत को। यह यूके स्थित वर्की फाउंडेशन द्वारा प्रकाशित किया गया था। यह यूके स्थित वर्की फाउंडेशन द्वारा प्रकाशित किया गया था। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर। भारत की पहली सी प्लेन सेवा किस नदी से स्टैच्यू ऑफ यूनिटी तक उड़ने की संभावना है? किस नदी से स्टैच्यू ऑफ यूनिटी तक जाएगी दोस्तों? तो किस नदी से ये वहां तक जाएगी? ये साबरमती नदी से स्टैच्यू ऑफ यूनिटी तक जाएगी। और Statue of Unity Sardar Sarovar dam के पास में है, यानी कि नर्मदा नदी पर वो है, है ना। दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति जिसकी चार सौ संतानवे फीट ऊंचाई है, है ना, एक सौ बयासी मीटर, एक सौ बयासी मीटर इसकी ऊंचाई है, जो ब्रॉन्ज का बना हुआ है, कांस्य का बना हुआ है, गुजरात के साधु बेट नदी द्वीप पर, और जिसे एल एन टी कंपनी ने बनाया था। ठीक है, और जिसके मूर्तिकार थे राम जी सुतार, जिनको राष्ट्र टैगोर पुरस्कार भी मिला था राष्ट्रीय सद्भावना के लिए। तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी भारत के लौह पुरुष, भारत के पहले गृह मंत्री, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री सरदार पटेल की मूर्ति है, जिन्हें हम लौह पुरुष बुलाते हैं, लेकिन ये ब्रॉन्ज का है, ये मूर्ति ब्रॉन्ज की है, कांस्य की है, ये बात याद रखिएगा। स्टैटिक जीके में क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति हमारे पास है, तो जरूर जाहिर सी बात है कि क्वेश्चन बनेगा, है ना। और वैसे भारत की तो सबसे ऊंची रहेगी ही, अगर इससे ऊंची भी कोई बना लेता है तो। पांच सौ बयासी रियासतों को इन्होंने एकजुट किया था दोस्तों। इनके बर्थडे पर हम लोग 31 अक्टूबर को नेशनल यूनिटी डे मनाते हैं। कौन सा डे मनाते हैं? नेशनल यूनिटी डे मनाते हैं, है ना। बहुत बढ़िया, चलिए आगे बढ़ते हैं।
और यहाँ पर देखिए सी प्लेन दिख रहा है, ये सी प्लेन से स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के आसपास जब आप उड़ेंगे तो आपको उस मूर्ति का अद्भुत नज़ारा भी मिलेगा। क्या बात है, टूरिज्म को बढ़ाने के लिए ये किया जा रहा है। हाल ही में जापान ने किस वर्ष तक कार्बन तटस्थ बनने की समय सीमा तय की है? हाल ही में जापान ने किस वर्ष तक कार्बन तटस्थ बनने की समय सीमा तय की है दोस्तों? कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा जापान किस दिन तक, किस ईयर तक? तो यहां पर कार्बन तटस्थ बनने की उसने जो बात कही है वो 2050 तक कही है, 2050 तक। जापान के अभी शिंजो आबे की जगह नए प्रधानमंत्री बने हैं, जो एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, योशिहिदे सुगा। योशिहिदे सुगा। जापान की कैपिटल टोक्यो है और जापान की मुद्रा जो है वो जापानीज येन है। योशिहिदे सुगा याद रखिएगा, ये जापान के नए प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है। हाल ही में बिहार के एक भारतीय मूल के पुजारी, हाल ही में बिहार के एक भारतीय मूल के पुजारी वॉवेल राम कलावन को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया? अच्छा, इसको आप ऐसे भी <laughs> बोल सकते हैं, राम कलावन नहीं होगा, इनका नाम होगा राम खेलावन, है ना। क्या नाम होगा? राम खेलावन नाम होगा। अब भाई बाहर रह रहे हैं, विदेश में रह रहे हैं, तो वहाँ प्रोनाउंस नहीं कर पाते लोग, प्रोनाउंसिएशन की दिक्कत होती है, वो राम कलावन बोलते होंगे, राम कलावन, तो इन्होंने भी अपना नाम राम कलावन कर लिया। तो भैया भारतीय मूल के पुजारी है राम कलावन और उस देश के राष्ट्रपति बन गए। ऐसा आपने मॉरिशस में भी देखा, अक्सर आप बहुत सारे देशों में देखते हो कि इंडियन मूल का व्यक्ति प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, जज, एस्ट्रोनॉट बन रहा है। तो भाई ये भी बहुत बढ़िया खबर है। और उस देश का नाम क्या है दोस्तों? सेशल्स। सेशल्स। अच्छा, भारत के लोग वहां तक गए, कभी भारत वहां तक भी था, क्योंकि इन सभी देशों की करेंसी देखो तो रुपया है, जो भी भारत से अलग हुए हैं, चाहे आप सेशल्स हो, चाहे आप मालदीव हो, चाहे आपका पाकिस्तान हो, श्रीलंका हो, सब लोग रुपया ही बुलाता है अपनी करेंसी को, है कि नहीं? तो सेशल्स, यहाँ पर सेशल्स की कैपिटल विक्टोरिया है, है ना, और यहाँ पर रुपया ही वहां की करेंसी भी है। ये है राम केलावन जी, वॉवेल राम केलावन, वॉवेल राम केलावन, ये पुजारी हैं और वहां के राष्ट्रपति भी चुन लिए गए। हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने, विश्व बैंक ने भारत के पहले रेत टिप्पा पार्क को कितने करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की है, जो गोवा में विकसित किया जाएगा? गोवा में एक रेत वाला एक पार्क विकसित किया जाएगा। तो यहां पर आपको बताना है दोस्तों, फटाफट से बताइएगा।
गोवा में रेत टिप्पा पार्क को कितने करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता दी गई? कितने करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता दी गई है दोस्तों? तीन करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता दी गई है। तीन करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता दी गई है। गोवा की राजधानी पणजी है। गोवा के सीएम प्रमोद सावंत है। गोवा के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी है। वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। आ, और यहाँ पे वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष डेविड मालपास है, है ना। आईएमएफ का 190वां सदस्य कौन बना है? फटाफट कमेंट में बताइएगा, 190वां सदस्य कौन बना है, फटाफट बताइएगा दोस्तों। तो ये देखिए रेत पार्क यहाँ पे बनाने की बात कही गई है। ये रेत पार्क बनेगा, गोवा में बनेगा। हाल ही में आरबीआई ने कितने करोड़ पर हाउसिंग फाइनेंस कंपनी के न्यूनतम एनओएफ आकार को संशोधित किया है? नेट आउंड फंड के आकार को संशोधित किया है। आरबीआई ने रिवाइज किया है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नंबर बनेगा। आरबीआई ने किया है। देखिए आईएमएफ का 190वां सदस्य एंडोरा बना है। ये वरुण आदित्य सैकत जिया सभी लोग बता रहे हैं। एंडोरा को अभी आईएमएफ का 190वां सदस्य चुना गया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार, जबरदस्त। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। यहां पर बात करते हैं कि 25 करोड़ रुपए यहां पर मिनिमम साइज रखने की बात की गई है। आरबीआई ने हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों के लिए नियामक ढांचे को संशोधित कर दिया है, जिसके तहत अब हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के लिए न्यूनतम नेट स्वामित्व वाले फंड यानी minimum net owned fund size जो है उसका आकार 25 करोड़ रुपए तय कर दिया गया है। कितना तय कर दिया गया दोस्तों? 25 करोड़ रुपए तय कर दिए गए हैं। ये बदलाव हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज की दक्षता बढ़ाने और तरलता और दोहरे वित्त पोषण से संबंधित उनके मुद्दे को हल करने के उद्देश्य किए गए। आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में है। आरबीआई के गवर्नर कौन है दोस्तों? शक्तिकांत दास है। कौन है? शक्तिकांत दास जी हैं आरबीआई के गवर्नर। किस बैंक कार्ड ने दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के साथ Delhi metro dot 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 card launch किया? Which bank card has partnershiped with Delhi metro rail corporation DMRC launch Delhi metro dot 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 card? तो ये आपको बताना। तो भैया ये एसबीआई के साथ कार्ड ये दिल्ली मेट्रो ने लॉन्च किया। एसबीआई का कार्ड दिल्ली मेट्रो ने लॉन्च किया। दिल्ली मेट्रो एसबीआई कार्ड एक बहुउद्देशीय क्रेडिट कार्ड है जो दिल्ली मेट्रो यात्रियों के लिए शुरू किया गया। पैसा नहीं है तो भी वो उससे कार्ड अपने जो है कि टिकट ले सकेंगे। कार्ड एक क्रेडिट कार्ड के साथ साथ मेट्रो का स्मार्ट कार्ड भी है। इसे डिजिटल फाइनेंस का समर्थन करने और दिल्ली मेट्रो में कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से लॉन्च किया गया है। एसबीआई कार्ड का मुख्यालय गुड़गांव में। एसबीआई कार्ड का मुख्यालय दोस्तों कहां पर है? गुड़गांव में है। ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जबरदस्त। किस बैंक ने आईएनडी स्प्रिंग बोर्ड शुरू करने के लिए IIT Madras incubation cell IIT MIC के साथ भागीदारी की है, जो स्टार्टअप को फंड करने के लिए क्रेडिट सुविधा देगी? Which bank has partnered with IIT Madras Incubation Cell IIT MIC to launch IND Springboard, which is the credit facility to fund startup? Startup जब कोई नई कंपनियों को शुरू किया जाता है उससे हम लोग स्टार्टअप कहते हैं। इंक्यूबेशन सेल उनको मदद करने के लिए, उनको हर तरीके की चीजें सिखाने के लिए इंक्यूबेशन सेल जो है बनाया गया है आईआईटी मद्रास का। उसके साथ किस बैंक ने साझेदारी की है दोस्तों? तो बिल्कुल यहां पर इंडियन बैंक अब उनको क्रेडिट सुविधा प्रदान करेगा सभी स्टार्टअप कंपनियों को। ठीक है, तो चलिए बहुत बढ़िया। आईएनडी स्प्रिंग बोर्ड अपनी पूंजी की आवश्यकताओं और मशीनरी और उपकरणों की खरीद को पूरा करने के लिए स्टार्टअप करने के लिए 50 करोड़ रुपए तक की विशेष सुविधा, सुविधा प्रदान करेगा। देखो डिटेल में न्यूज में इसीलिए लेके आता हूं कि आप लोग को कुछ एक एडिशनल एक, एक न्यूज से दो तीन क्वेश्चन जो बन सकते हैं वो सभी चीजें डिस्कस हो जाए। तो कितने रुपए तक की विशेष क्रेडिट सुविधा प्रदान करेगा? 50 करोड़ रुपए तक की। और इंडियन बैंक का मुख्यालय का है? चेन्नई में। जित-, इंडियन बैंक जो है, जितने भी बैंक इंडियन से शुरू होंगे सबका हेडक्वार्टर कहाँ होगा? चेन्नई में, चाहे इंडियन ओवरसीज बैंक हो और चाहे वो इंडियन बैंक हो। ये एक ट्रिक है सरकारी बैंक की, ठीक है। और जितने इंडिया से खत्म होंगे उनका मुंबई में, SBI, UBI, BOI, CBI, RBI, SBI सबका, है ना। अब इसके बाद दोस्तों यहां पर बात कर लेते हैं, आगे चलते हैं अगले प्रश्न की। हाल ही में किस देश ने उकला द्वारा, हाल ही में किस देश ने उकला द्वारा वैश्विक मोबाइल इंटरनेट स्पीड रैंकिंग में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? Recently which country has topped in global mobile internet speed ranking by Ookla? तो ये आपको बताना है कि हाल ही में किस देश ने उकला द्वारा वैश्विक मोबाइल इंटरनेट स्पीड रैंकिंग में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है दोस्तों। तो ये शीर्ष स्थान प्राप्त किया है साउथ कोरिया ने। किसने प्राप्त किया है दोस्तों? साउथ कोरिया, दक्षिण कोरिया ने ये स्थान प्राप्त किया है। क्लियर है? मोबाइल डेटा स्पीड में भारत का स्थान 131वां है। पाकिस्तान, नेपाल और श्रीलंका के भी पीछे है मोबाइल डेटा स्पीड में। डेटा तो जियो ने बहुत दे दिया लेकिन स्पीड नहीं दिया ना, स्पीड नहीं दिया। तो ये देखो भैया, इंटरनेट स्पीड रैंकिंग में, अ, जो है शीर्ष स्थान प्राप्त किया है किसने? दक्षिण कोरिया ने। लेकिन भारत का स्थान क्या है? देखिए यहां से दूस-, दूसरा क्वेश्चन मिल गया, भारत की रैंकिंग डेटा स्पीड में कितनी है? तो यहां से ये कि बहुत इंपॉर्टेंट नंबर बनेगा। डेटा स्पीड रैंकिंग में भारत की रैंकिंग 131 है।
एक फिर तीन जाता है, फिर एक आ जाता है, एक एमबीपीएस फिर तीन एमबीपीएस फिर एक एमबीपीएस, एक एमबीपीएस तीन एमबीपीएस फिर एक एमबीपीएस, ऐसे करके याद रखोगे। स्पीड कम हो जाती है, स्पीड बढ़ती है फिर कम हो जाती है। अब पाकिस्तान, नेपाल और श्रीलंका की स्पीड जो है ज़्यादा है, डेटा स्पीड हमारी कम है। यह तथ्य बताता है कि अधिक डेटा एक बेहतर गति नहीं देता है, वो जो है अधिक डेटा देना एक बेहतर गति देना नहीं कहलाएगा। ओकला के स्पीड टेस्ट ग्लोबल इंडेक्स द्वारा इसे हाईलाइट किया गया, इसे हाईलाइट किया गया और हम लोगों को भी ये पता चल रहा है कि हम पाकिस्तान से भी पीछे चल रहे हैं स्पीड के मामले में, है कि नहीं दोस्तों। एक बार शेयर करते रहिएगा दोस्तों, इसे ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिएगा आप, ज़्यादा ज़्यादा, है ना, क्योंकि मैं डिटेल में बताता हूं आपको कि देखो यहां से ये क्वेश्चन भी बन सकता है, ये क्वेश्चन भी बन सकता है, तो एक ही एमसीक्यू से एक क्वेश्चन से तो नहीं होगा ना, दूसरा क्वेश्चन भी तो पूछ सकता है। हाँ बिल्कुल प्रशांत वर्मा जी, मैं डेली ये क्लास लेता हूँ आठ बजे। जी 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 हाँ, मैं मैराथन क्लास भी ले रहा हूँ, बिल्कुल शिवानी बता रही है, मैं बारह बजे से दो बजे तक marathon class best two hundred plus last six month की भी लेता हूँ। और उसके बाद शाम को भी आपके लिए कुछ स्पेशल शो प्लान कर रखा है। शाम को छः बजे कुछ ना कुछ आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे कल मैंने आत्मनिर्भर भारत पैकेज और बजट के बारे में बताया है कल शाम को, और आज मैं शाम को योजनाओं के बारे में बताऊंगा जो सरकारी योजनाएं देश में चलती हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। शहरी नियोजन शिक्षा प्रणाली में सुधारों की शुरुआत करने के लिए नीति आयोग द्वारा गठित पैनल का हेड कौन होगा? नीति आयोग जो योजना आयोग की जगह आई थी, national institution for transforming India. शहरी नियोजन शिक्षा प्रणाली में सुधारों की शुरुआत करने के लिए नीति आयोग द्वारा गठित पैनल का हेड कौन होगा? राजीव कुमार जी होंगे। कौन होगा? राजीव कुमार जी है। राजीव कुमार जी नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। नीति आयोग का अध्यक्ष हमेशा प्रधानमंत्री होता है दोस्तों, हमेशा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी या प्राइम मिनिस्टर जो भी होंगे वही योजना आयोग के भी हेड हुआ करते थे और नीति आयोग के भी। उपाध्यक्ष कौन हो हैं? राजीव कुमार जी हैं, है ना। सीईओ कौन है? फटाफट बताइएगा सीईओ कौन है। प्रशांत वर्मा के सर अब आपको फॉलो करूंगा। बिल्कुल भैया करिए, और ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़िए भी, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़िए भी, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया। नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार जी की अध्यक्षता में चौदह सदस्यीय सलाहकार समिति भारत में शहरी नियोजन शिक्षा प्रणाली की समीक्षा करेगी और देश में योग्य शहरी नियोजकों की उपलब्धता, मांग और आपूर्ति की जांच करेगी और आपूर्ति की जांच करेगी।
हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल ने किस राज्य के प्रमुख रेलवे स्टेशनों पर महिला सुरक्षा के संबंध में एक पायलट परियोजना शुरू की है? Recently the railway protection force RPF has now started a pilot project with regards to women safety at major railway station in which state? तो भैया आपको पता है कि धीरे धीरे ये हर ट्रेन में शुरू कर दिया जाएगा, धीरे धीरे ट्रेनों में ये सुविधा दी जा रही। कौन सी सुविधा? ऑपरेशन माई सहेली, महिलाओं की सुरक्षा के लिए एक महिलाओं की आर, पुलिस की फोर्स, आरपीएफ की फोर्स तैनात की जा रही है हर ट्रेन में, जो महिलाओं को सुरक्षित करेगी। तो ये दिल्ली में भी ये शुरू कर दिया गया है। अभी आपने कई ट्रेनों का रोज न्यूज में नाम देखते होंगे। वे उन ट्रेनों पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं जो विषम समय पर पहुंचती हैं, ऑड टाइम पर, जहां से अपराध आमतौर पर रिपोर्ट किए जाते हैं। उन्होंने नई दिल्ली, आनंद विहार, हजरत निजामुद्दीन, सराय रोहिल्ला और ओल्ड रेलवे स्टेशनों में मेरी सहेली नाम की परियोजना शुरू की है। माई सहेली नाम की परियोजना दोस्तों शुरू की गई है। दोस्तों लाइक करते चलिएगा, शेयर कर डालिएगा इसे, ज्यादा ज्यादा लोगों तक आप अपने piyush sir को पहुंचाइए। अमिताभ कांत बिल्कुल सही आंसर है, नीति आयोग के सीईओ का नाम अमिताभ कांत, जो मैंने आपसे पूछा था, आपने बिल्कुल सही आंसर कर दिया है दोस्तों। हाल ही में निम्नलिखित में से किसने उद्योग 4.0 तकनीक विकसित की है? हाल ही में निम्नलिखित में से किसने उद्योग 4.0 तकनीक विकसित की है? तो यहां पर आंसर है कि recently which of the following have developed novel industry 4.0 technology. तो 4.0 टेक्नोलॉजी आईआईटी खड़गपुर और टीसीएस टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, इन दोनों ने मिलकर शुरू किया है। यह नया इनोवेशन पूंजीगत सामान क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए, उन्नत विनिर्माण में इनोवेशन को प्रोत्साहित करने के लिए, यानी कि एडवांस्ड मैन्युफैक्चरिंग में यहाँ पर इनोवेशंस देने के लिए शुरू किया गया है। यह तकनीक यानी ये टेक्निक दूरस्थ रूप से फैक्ट्री संचालन को नियंत्रित करेगी, यानी this technology will control the factory operational remotely, यानी दूर से भी इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से जो है सभी चीजें चल सकेंगी, फैक्ट्रीज के ऑपरेशंस चल सकेंगे। ऐसी तकनीक बनाई जा रही है टीसीएस के द्वारा और आईआईटी खड़गपुर के द्वारा, जिसके नाम दिया गया है नोवेल इंडस्ट्री 4.0। नोवेल नाम इसलिए दिया गया है कि कोरोना के फेज में आप अपनी फैक्ट्री कैसे चला सकते हैं, अपने व्यापार को कैसे चला सकते हैं दूर से, रिमोटली, इधर उधर रहते हुए भी। यह अगला प्रश्न आइए देखते हैं, 2020 पुर्तगाली ग्रां प्री किसने जीता है? ये जो कार रेस वाली होती है ना, ये ग्रां प्री अवार्ड जो है किसने जीता है? पुर्तगीज ग्रां प्री। तो ये अवार्ड किसने जीता है दोस्तों? अब ये अवार्ड तो लुइस हैमिल्टन ही मर्सिडीज वाले जीत के लिए जाते हैं, तो ज्यादातर का आंसर तो क्या हो जाता है यार, ज्यादातर का आंसर क्या हो जाता है, लुइस हैमिल्टन ही हो जाता है। ठीक है, क्लियर है।
हाँ, नया बैच आईबीपीएस क्लर्क का आएगा, बहुत जल्द आएगा, इसी के बाद आएगा, बिल्कुल आएगा। अभी तुम लोग का प्री एग्जाम तो हो जाए, तुम लोग का आरआरबी का री एग्जाम हो रहा है, प्री के साथ अब एक नया आईबीपीएस ने शुरू कर दिया री एग्जाम, आईबीपीएस पीओ का भी री एग्जाम हो रहा है, अभी क्लर्क का देखो क्या होता है। तो सरकार जान रहे हो अलग ही माहौल में चल रही है भाई। तो Portuguese Grand Prix Lewis Hamilton ने जीता, यह हैमिल्टन की सीजन की आठवीं जीत है, मतलब आठ टूर्नामेंट पूछ ले हैमिल्टन टिक कर देना है ना। और करियर की बानबेवीं जीत है। जीत के साथ उन्होंने जर्मन महान माइकल शुमाकर द्वारा इक्यानवे जीत के रिकॉर्ड को तोड़ दिया। इसके पहले जो भैया फरारी वाले थे माइकल शुमाकर जी, जिन्होंने सचिन को भी फरारी गिफ्ट की थी, वो इक्यानवे जीत हासिल कर चुके थे, इन्होंने उनके रिकॉर्ड को तोड़ दिया। तो ये जीत कहीं इंपॉर्टेंट होगी एग्जाम के लिए, क्योंकि उन्होंने माइकल शुमाकर के रिकॉर्ड को तोड़ा है। किसके रिकॉर्ड को तोड़ा है? माइकल शुमाकर के रिकॉर्ड को कौन तोड़ा है? लुइस हैमिल्टन तोड़ दिए। ठीक है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। हाल ही में निम्नलिखित में से किस बैंक ने श्रीलंका के मौद्रिक प्राधिकरण से मंजूरी मिलने के बाद श्रीलंका में अपने परिचालन को बंद कर दिया है? तो भैया बता दीजिए कि किस बैंक ने शटडाउन कर दिया है श्रीलंका में से? श्रीलंका से आईसीआईसीआई बैंक ने शटडाउन कर दिया है। श्रीलंका से किसने अपना परिचालन बंद कर दिया है दोस्तों? Good morning Khushboo, good morning. तो बताइए थर्टीन का ए बिल्कुल सही। चलिए, आईसीआईसीआई बैंक का मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। आईसीआईसीआई बैंक का जो है हेडलाइन टैगलाइन है वो है हम है ना, हम है ना। और एक टैगलाइन और है, और क्या है? ख्याल आपका, ख्याल आपका। और आईसीआईसीआई बैंक का जो के जो सीएमडी है वो कौन है? वो है संदीप बख्शी। संदीप बख्शी ये जो है आईसीआईसीआई बैंक के सीएमडी है। क्लियर है कौन है? सीएमडी है। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। फोर्ब्स वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 में भारतीय पीएसयू में से कौन प्रथम स्थान पर है? यानी कि बेस्ट एम्प्लॉयर कौन है दोस्तों? बेस्ट एम्प्लॉयर यानी कि जो एम्प्लॉय को खुश रखता हो वो एम्प्लॉयर। यहाँ कंपनी की बात भी बोल सकता था लेकिन नहीं, एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर का संबंध यानी नौकरी देने वाला, तो नौकरी करने वाला खुश होगा तभी तो वो बेस्ट एम्प्लॉयर बनेगा। तो बिल्कुल यहाँ फोर्ब्स वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2020 में भारतीय सरकारी कंपनियों में से कौन सी कंपनी प्रथम स्थान पर है?
कौन सी कंपनी प्रथम स्थान पर है? तो एनटीपीसी। एनटीपीसी सबसे बेस्ट नियोक्ता है, सबसे बेस्ट जो है एम्प्लॉयर है दोस्तों। NTPC, national thermal power corporation, national thermal power corporation जो कि बिजली प्रोड्यूस करती है, बिजली उत्पादक कंपनी है भारत सरकार की। एनटीपीसी की स्थापना 1975 में हुई थी और एनटीपीसी का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पे है? नई दिल्ली में है, नई दिल्ली में है। यूरोपीय संघ के पर्यावरण मंत्रियों ने किस वर्ष तक नेट शून्य उत्सर्जन तक पहुंचाने का अपना लक्ष्य बनाया है? यूरोपीय संघ के पर्यावरण मंत्रियों ने नेट जीरो एमिशन करने का बोला है किस ईयर तक? 2050 तक। देखिए जापान ने भी बोला है 2050 तक, यूरोपीय यूनियन ने भी 2050 तक बोला है। तो जापान ने भी 2050 बोला है और आ, इसने भी बोला है। ठीक है, क्लियर? चलिए बहुत बढ़िया। इस सौदे ने यूरोपीय संघ के 2050 के नेट शून्य उत्सर्जन लक्ष्य को राज्यों पर कानूनी रूप से बाध्यकारी बना दिया है। यूरोपीय संघ ने नेट ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को शून्य पर लाकर 2050 तक जलवायु तटस्थ बनने का लक्ष्य रखा है। यह उद्देश्य पेरिस समझौते के तहत वैश्विक जलवायु कार्रवाई के लिए यूरोपीय संघ की प्रतिबद्धता को दिखाता है। पेरिस में समझौता हुआ था ना, सीओपी वाला, कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज वाला जलवायु सम्मेलन में, उसी समझौते का पालन सभी लोग करते हैं। किस राज्य ने पीएम स्वनिधि योजना के तहत ऋण वितरित करने में पहला स्थान प्राप्त किया है दोस्तों? पीएम स्वनिधि योजना की बात हो रही है। पीएम स्वनिधि योजना का फुल फॉर्म भी है क्या? प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स, ये वी है, स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि, प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि। फल सब्जी रेहड़ी वाले ठेले वालों को दस दस हजार रुपए लोन दिए जा रहे हैं। कितने लोन दिए? दस दस हजार रुपए लोन। इसमें किसने टॉप किया है दोस्तों? तो इसमें टॉप किया है यूपी ने भैया। चमत्कार हो गया। एमपी अभी तक टॉप पे था, लेकिन अब आज से एक नंबर आपका बदल जाएगा। यूपी ने टॉप किया दोस्तों, एमपी से बदल गया, यूपी ने टॉप किया है। और मनरेगा में भी रोजगार देने में यूपी ने टॉप किया है। तो यूपी भैया इस समय पैसा खर्चा कर रहा है, है कि नहीं? इस समय वो अपने जितने मजबूर लोग हैं उनकी मदद कर रहा है, जितने लोग मजदूर हैं वापस आए उनकी मदद कर रहा है, जितने गरीब व्यापारी हैं उनकी मदद कर रहा है। केंद्र सरकार ने 1 जून 2020 को योजना शुरू की थी। यह स्ट्रीट वेंडरों को अपनी आजीविका गतिविधियों को फिर से शुरू करने में मदद करने के लिए शुरू की गई थी, जो कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन से प्रभावित थे और उनका पूंजी टूट गई थी। इस योजना का उद्देश्य रुपए तक की कार्यशील पूंजी ऋण उपलब्ध कराना है दस हजार रुपए की रियायती दर पर। इसके लिए पांच हजार करोड़ रुपए आत्मनिर्भर भारत में अलग से निकाले भी गए थे। कितने निकाले गए थे? पांच हजार करोड़ रुपए अलग से निकाले गए थे दोस्तों, पांच हजार करोड़ रुपए। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल प्रशांत जी बिल्कुल। <clears throat> हाल ही में किस देश ने no mask no service policy launch की है? अच्छा, नो मास्क नो सर्विस आप बता रहे हो। चलो एक चीज मैं आपसे पूछता हूं, no mask no mask no ride ये जो है आ, किसने लॉन्च किया? नो मास्क नो राइड ये किसने लॉन्च किया था, ये बताइएगा। अब यहां पे no mask no service policy किस देश ने लॉन्च की है दोस्तों? तो ये बांग्लादेश ने लॉन्च की। किसने लॉन्च की है? बांग्लादेश ने लॉन्च की है। बांग्लादेश ढाका टका, बांग्लादेश ढाका टका। बांग्लादेश ने अभी रेप पर मृत्युदंड देने का भी जो है कि कानून पारित किया है। अभी बांग्लादेश में पचासवां साल मनाया जा रहा है आज़ादी का। भारत ने ही आज़ाद कराया था बांग्लादेश को, उसका नाम पूर्वी पाकिस्तान था। उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में पाकिस्तान के नब्बे हजार युद्धबंदियों के को सरेंडर करा के बांग्लादेश को आज़ाद कराया गया था दोस्तों, बांग्लादेश को आज़ाद कराया गया था। सरकार ने फैसला किया है कि जो लोग मास्क नहीं पहनेंगे उन्हें कोई सेवा नहीं दी जाएगी, कोई भी सेवा नहीं सरकारी कार्यालयों में। भैया मास्क नहीं है वापस जाइए, कोई काम नहीं होगा। यह निर्णय लिया गया है कि किसी को भी बिना मास्क के कार्यालयों में प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। वर्तमान में यह भारत के बाद दक्षिण एशिया में दूसरा सबसे अधिक प्रभावित देश है। यह भारत के बाद दक्षिण एशिया में दूसरा सबसे अधिक प्रभावित देश है, इसलिए बांग्लादेश भैया अपना प्रिकॉशन लेके चल रहा है। अभी दुर्गा पूजा पंडालों के लिए भी उसने जो है कि एक नियम लाया था कि भाई दुर्गा पूजा पंडाल नवरात्र में बंगाली लोग बहुत ज़्यादा भावुक हो जाते हैं, तो भैया लाइव टेलीकास्ट हम दिखा देंगे, भीड़ मत लगाइएगा। हाल ही में टाइफून मोलवे ने अपने साथ भारी बारिश और तेज हवाएं लाई थी और लगभग नब्बे हजार लोगों को अपने घरों से भागने के लिए मजबूर कर दिया था। इसने निम्नलिखित में से किस एशियाई देश में तबाही मचाई थी? यानी कि बात हो रही है दोस्तों टाइफून मालवे की, यानी इस तूफान की बात हो रही है, मालवे की बात हो रही है। तो आपको बताना है कि भैया ये किस में हुआ। नो मास्क नो राइड किस राज्य में, किस राज्य में शुरू किया गया था? नो मास्क नो राइड ये महाराष्ट्र के द्वारा, महाराष्ट्र के पुलिस ने शुरू किया था, ठीक है।
तो देखो दोस्तों, ये तूफान कहाँ पे आया था? ये तूफान कहाँ पे आया था? ये तूफान आया था फिलीपींस में। और फिलीपींस की कैपिटल मनीला है ना, और फिलीपींस में ही तो एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय है। और फिलीपींस के ही राष्ट्रपति थे, पूर्व राष्ट्रपति रैमन मैग्सेसे, जिनकी याद में एशिया का नोबेल दिया जाता है, जिसे रैमन मैग्सेसे पुरस्कार कहते हैं, उसे एशिया का नोबेल कहा जाता है, वो एशियन लोगों को दिया जाता है। और जिस जो पिछली बार एनडीटीवी के पत्रकार रवीश कुमार जी को दिया गया था ना। तो बिल्कुल उत्तर पश्चिमी प्रशांत महासागर, उत्तर पश्चिमी प्रशांत महासागर में उष्ण कटिबंधीय चक्रवात का नाम रखने के लिए मोलेव नाम का उपयोग किया गया था। यह नाम फिलीपींस द्वारा दिया गया था। और यह तूफान भी कहाँ आया है? फिलीपींस में आया है। कि भैया कौन सा तूफान आया है, किससे रक्षा करनी है, तो नाम दे दिया जाता है। हाल ही में पीले रंग की धूल खबरों में थी। यह रेगिस्तानों से निकलने वाली वह रेत है जो बहुत बीमार कर देती है लोगों को। यह निम्नलिखित में से किस देश में पीले रंग की धूल जो है ये आई थी? फटाफट बताइएगा। तो यहाँ पे आंसर बनेगा चीन और मंगोलिया में ये पीले रंग की धूल आई थी। चीन और मंगोलिया में रेगिस्तान से पीली धूल उड़ती है। हर साल विशिष्ट अवधि के दौरान उच्च गति की सतह की हवाओं द्वारा इन रेत को उत्तर और दक्षिण कोरिया में ले जाया जाता है। यह पीली धूल सांस की बीमारियों का कारण बनती है। ये पीली धूल क्या बनती है दोस्तों? सांस की बीमारियों का कारण बनती है। क्लियर है? समझ में आ रही बात? तो चलिए दोस्तों, हम लोगों ने 21 क्वेश्चन हम लोगों ने ताबड़तोड़ तरीके से पढ़ लिए, ताबड़तोड़ तरीके से हम लोगों ने इसे कंप्लीट कर लिया। अब आपके कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी हो, कुछ भी आपको पढ़ना हो स्टैटिक जीके या आपको बैंकिंग या कुछ भी, तो आप यहाँ पे पूछ सकते हैं। जो भी हमें, जो हमें लोग को यहाँ पे हर सेशन के लास्ट में डाउट सेशन तो करते ही हैं, आपके बैंकिंग का, आपके इकोनॉमिक्स का, आपके ज़िंदगी के डाउट्स का, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो हम लोग ने ताबड़तोड़ तरीके से पढ़ ली है, ठीक है। चलिए, इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट, चलिए इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट, इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट अगर पढ़ना है तो बस सीधे सीधे, अच्छा अब मैं महापुरुषों के नाम लिखते जाऊंगा, आपको बताना है कि वो एयरपोर्ट कहाँ है। इंदिरा गांधी एयरपोर्ट कहाँ है? इंदिरा गांधी एयरपोर्ट कहाँ है? इंदिरा गांधी एयरपोर्ट कहाँ है दोस्तों? इंदिरा गांधी एयरपोर्ट भारत रत्न अटल बिहारी जी के नाम पे एयरपोर्ट ये कहाँ पे है? महापुरुषों के नाम के साथ लिखते चलिएगा। राजीव गांधी एयरपोर्ट कहाँ है? राजीव गांधी एयरपोर्ट कहाँ है? राजीव गांधी एयरपोर्ट कहाँ है? सरदार पटेल एयरपोर्ट कहाँ है दोस्तों? सरदार पटेल एयरपोर्ट कहाँ है? वीर सावरकर एयरपोर्ट कहाँ है दोस्तों? वीर सावरकर एयरपोर्ट कहाँ है? स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट कहाँ है? स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट कहाँ है? स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट कहाँ है? बिरसा मुंडा एयरपोर्ट कहाँ है? बिरसा मुंडा एयरपोर्ट कहाँ है? बाबा साहेब अंबेडकर एयरपोर्ट कहाँ है? बाबा साहेब अंबेडकर एयरपोर्ट कहाँ है? ये सब फटाफट बताते चलिएगा, मैं कमेंट बॉक्स पूरा भर जाना चाहिए आपका। चलिए, शिवानी सेठ, अमित ने और खुशबू ने बताया कि इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी एयरपोर्ट दिल्ली में, दिल्ली वाले एयरपोर्ट का नाम इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है। अटल बिहारी वाजपेयी वाले एयरपोर्ट का नाम बताइए भाई, अटल बिहारी वाजपेयी वाले। भाई अटल जी के नाम से जॉली ग्रांट एयरपोर्ट जो था वो देहरादून वाले एयरपोर्ट का नाम अब अटल जी के नाम से रख दिया गया है। अभी अटल सुरंग भी बनी है ना रोहतांग में, अटल सुरंग अटल जी के नाम से। राजीव गांधी एयरपोर्ट ये कहाँ है? ये हैदराबाद में। ये कहाँ पे है? हैदराबाद में है। सरदार पटेल एयरपोर्ट कहाँ पे है? वीर सावरकर एयरपोर्ट का सरदार पटेल एयरपोर्ट कहाँ पे है? अहमदाबाद में है।
अहमदाबाद में है। वीर सावरकर एयरपोर्ट कहाँ है? पोर्ट ब्लेयर में है, जहां पे वीर सावरकर जी को सजाए काला पानी दी गई थी अंडमान निकोबार में। देखिए तो इस तरीके से आपको महापुरुषों वाले याद रहे। स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट का रायपुर में है, छत्तीसगढ़ रायपुर। बिरसा मुंडा जो है झारखंड के थे, आदिवासियों के लिए लड़े थे, उनको भगवान की दर्जा देते हैं, भगवान बिरसा मुंडा कहते हैं। 21 साल की उम्र में ये आदिवासी भील जो है लड़ गए थे अंग्रेजों के साथ, तो इनको वहां पे झारखंड में रांची एयरपोर्ट जो है ये जो है बिरसा मुंडा एयरपोर्ट है। अंबेडकर साहब जो है वो पहले जब मध्य प्रांत हुआ करता था तो नागपुर उसकी राजधानी थी, नागपुर में रहे, नागपुर के पास ही उनका जन्म हुआ था गांव में। तो नागपुर एयरपोर्ट का नाम जो है वो अंबेडकर साहब के नाम पे है, अंबेडकर साहब के नाम पे है। जम्मू एंड कश्मीर नहीं है अमित सुधार जी, अटल टनल जो है वो लद्दाख में जाती है, वो लद्दाख में जाती है, ठीक है, क्लियर है। तो चलिए और कुछ महापुरुष छूट रहे हैं हमारे, दिल्ली, देहरादून, हैदराबाद, अहमदाबाद, पोर्ट ब्लेयर, रायपुर, रांची, नागपुर। छत्रपति शिवाजी महाराज, शिवाजी महाराज का एयरपोर्ट कहाँ पे है? छत्रपति शिवाजी महाराज वाला एयरपोर्ट मुंबई एयरपोर्ट है, मुंबई एयरपोर्ट है, ठीक है। गुरु रामदास जी एयरपोर्ट कहाँ पे है? गुरु रामदास जी एयरपोर्ट कहाँ पे है दोस्तों? गुरु रामदास जी, गुरु रामदास जी एयरपोर्ट कहाँ पे है? तो इन्होंने जो है गोल्डन टेम्पल बनवाया था, इन्होंने स्वर्ण मंदिर बनवाया था। तो अमृतसर वाला, अमृतसर वाला जो एयरपोर्ट है, अमृतसर वाला, वो गुरु रामदास जी एयरपोर्ट है। क्लियर है? हाँ बिल्कुल, जब फिर से फॉर्म आ गया है तो आप भर ही सकते हैं, फिर से फॉर्म आ गया है तो भर ही सकते हैं भाई, ठीक है। चलो, तो हर आदमी वहीं से कहीं से जुड़ा हुआ है वहां। जैसे कि चौधरी चरण सिंह, जो चौधरी चरण सिंह भारत में ऐसे प्रधानमंत्री थे जिन्होंने कभी लोकसभा का मुंह भी नहीं देखा और उसके पहले ही उनको त्यागपत्र देना पड़ा। चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट कहाँ पे है? लखनऊ का एयरपोर्ट है, लखनऊ का एयरपोर्ट है, ठीक है। चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट लखनऊ का है। लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट, लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट, यह चौधरी चरण सिंह के बर्थडे पर हम लोग मनाते हैं वाराणसी का है, जहां से मोदी जी सांसद हैं और वाराणसी के ही थे लाल बहादुर शास्त्री जी। चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट लखनऊ का है। ये अजीत सिंह जो है ना अभी लोकदल वाले, तो ये उनके पिताजी थे, ये किसानों के नेता माने जाते थे। किसान दिवस इनके बर्थडे पर मनाया जाता है, ठीक है, क्लियर है। राजा भोज एयरपोर्ट कहाँ पे है? राजा भोज एयरपोर्ट कहाँ पे है दोस्तों? राजा भोज एयरपोर्ट कहाँ पर है? तो ये है भोपाल में। कहाँ पर है? भोपाल में है, ठीक है। राजा भोज एयरपोर्ट कहाँ पे है? भोपाल में। बीजू पटनायक एयरपोर्ट कहाँ पे है? बीजू पटनायक एयरपोर्ट कहाँ पे है? नवीन पटनायक जी के पिताजी हैं तो उड़ीसा में ही होगा, बीजू जनता दल के ही हैं वो, तो बीजू पटनायक एयरपोर्ट उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर में है, भुवनेश्वर में है, नेश्वर में है, भुवनेश्वर, ठीक है। बीजू पटनायक एयरपोर्ट हो गया, राजा भोज हो गया। अहिल्याबाई एयरपोर्ट कहाँ पे है? अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट, अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट कहाँ पर है? अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट कहाँ पर है दोस्तों? तो ये इंदौर में है। इंदौर की महारानी थी, है ना, अहिल्याबाई होलकर, जिन्होंने औरंगजेब ने जितने मस्जिदों को तुड़वाया था उन सभी को इन्होंने वापस से डेवलप करवाया था। हाँ हाँ बिल्कुल कर सकते हैं यार, क्यों नहीं कर सकते हैं, सब लोग अप्लाई कर सकते हैं, जो वीक होते हैं वो भी करते हैं, बिल्कुल। एक बार नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा सही से। वैसे इससे अप्लाई करने से आंख का कोई मतलब नहीं है, विजुअली इम्पेयर्ड लोग भी जो है कि फॉर्म भरते हैं, जो नहीं देख पाते वो लोग भी फॉर्म भरते हैं और एबीपीएस पीओ क्लर्क निकालते हैं, जो पूरे तरीके से नहीं देख सकते वो भी निकालते हैं, ठीक है। जो पूरी तरीके से नहीं देख सकते फॉर्म तो वो भी भरते हैं, और क्या, तो एकदम टेंशन नहीं लिया करो किसी चीज का।
इंपॉर्टेंट स्टेडियम, ठीक है, इंपॉर्टेंट स्टेडियम भी आपको बता दिया जाएगा। और बताइए, इंपॉर्टेंट स्टेडियम भी आपको बता दिया जाएगा। और बताइए, कल मैं लास्ट में इंपॉर्टेंट स्टेडियम लेके आऊंगा इस सुबह वाली क्लास में, ठीक है, पूरा का पूरा स्टेडियम, जित जो जो स्टेडियम जहां जहां स्टेट वाइज मैं बता दूंगा। कैबिनेट मिनिस्टर पर एक सेशन, चलो कैबिनेट मिनिस्टर्स अभी डिस्कस कर लेते हैं थोड़े बहुत, है ना, थोड़े बहुत अभी से ही डिस्कस कर लेते हैं। चलिए अभी से बताइएगा आप, है ना, एक एक नाम लिखता हूं और आपको बताना है इनके पास कौन कौन सा मंत्रालय है। नरेंद्र सिंह तोमर, नरेंद्र सिंह तोमर, इन इनके पास जो है कौन कौन सा मंत्रालय है और ये कहां से चुन के आते हैं ये भी बताइएगा। नरेंद्र सिंह तोमर मुरैना से चुन के आते हैं और इनके पास कौन कौन सा मंत्रालय है ये बताइए आप लोग, कौन कौन सा मंत्रालय है। नरेंद्र सिंह तोमर, पान सिंह तोमर वाला, जिया बताइए क्या है भाई, क्या हो गया जी? हाँ तुम्हारा कौन सा नहीं सुन लिए हम। हाँ मार्शल लॉ, <laughs> मार्शल लॉ <laughs> यार भूल ही गया था। <laughs> पंचायती राज, बहुत बढ़िया। पंचायती राज किसने बोला? पंचायती राज बोला साकेत राय ने, पंचायती राज। अच्छा पंचायती राज से याद है, इस बार का ई पंचायत अवार्ड किस राज्य को मिला है? पंचायती राज मंत्रालय इनके पास है, बहुत बढ़िया। रूरल डेवलपमेंट इनके पास है, रूरल डेवलपमेंट इनके पास है, बहुत बढ़िया। एग्रीकल्चर वाला इनके पास है, कृषि मंत्रालय इनके पास है, बहुत बढ़िया। और बताओ, और बताओ। और अभी फूड प्रोसेसिंग यार, हरसिमरत कौर वाला खाद्य प्रसंस्करण फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री किनके पास है? इनके पास है। फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री किसके पास है? इनके पास है। तो भैया ये याद रखिएगा, नरेंद्र सिंह तोमर जी के पास फूड प्रोसेसिंग खाद्य प्रसंस्करण मिनिस्ट्री भी अभी आ गई है, याद रखिएगा। हरसिमरत कौर जो थी भटिंडा वाली, उनकी जग उनके जाने के बाद से उन्होंने किसान विरोधी बिल बोल के वो कर दिया था।
पंचायती राज ई पंचायत का पुरस्कार हिमाचल प्रदेश को मिला था। बेस्ट पंचायत का पुरस्कार ई पंचायत वाला किसको मिला था? फटाफट बताइएगा। बिल्कुल देखिए हो गया ना। चलिए आगे चलते हैं। नरेंद्र सिंह तोमर हो गए, अब आगे चलते हैं। प्रकाश जावड़ेकर, प्रकाश जावड़ेकर के पास कौन कौन सा मंत्रालय है? फटाफट बताइएगा। प्रकाश जावड़ेकर, देखते हैं आप लोग का ये टेस्ट भी हो जाएगा और एक आध मंत्रालय और नया आप लोग सीख भी जाएंगे, टेस्ट भी हो जाएगा और नया मंत्रालय आप लोग सीख भी जाएंगे। तुम लोग तो चेन्नई सुपर किंग के पीछे ही पड़ गए हो हैं। प्रकाश जावड़ेकर के पास फॉरेस्ट वाला है, क्लाइमेट चेंज, फटाफट बताइए प्रकाश जावड़ेकर के पास कौन कौन सा मंत्रालय है? इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, बिल्कुल सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय भी है, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग भी है। और कौन कौन सा मंत्रालय है? और भैया जब शिवसेना अलग हुई थी एनडीए से, तो सावंत जी जो उनके थे, अरविंद सावंत, वो बने थे हैवी इंडस्ट्री के मिनिस्टर, वो भी अभी इन्हीं के पास आ गया। यानी एमएसएमई वाला नितिन गडकरी जी के पास है, लेकिन जो भारी उद्योग वाला है, जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज है, जो पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज है, वो सरकारी कंपनियां, वो सब इनके अंदर में आता है, प्रकाश जावड़ेकर जी। तो heavy industries and public enterprise, heavy industries and public enterprise, वो भी इनके पास ही है, ठीक है। तो ये प्रकाश जावड़ेकर जी के पास ये सारे मंत्रालय हैं, याद रखिएगा, ठीक है। मंत्रालय प्रकाश जावड़ेकर जी किस क्षेत्र से चुन के आते हैं, कहां से चुन के आते हैं प्रकाश जावड़ेकर जी, फटाफट बताइएगा। प्रकाश जावड़ेकर कहां से चुन के आते हैं?
बहुत बढ़िया, एनवायरमेंट मिनिस्टर भी हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बताइए भाई कहाँ से चुन के आते हैं भैया? ये जावड़ेकर है ना, तो मराठी है, तो महाराष्ट्र से ही चुन के आएंगे यार, मतलब ऐसा कुछ नहीं है, मतलब याद करने के लिए। महाराष्ट्र से के कोटे से ही आते हैं, राज्यसभा के कोटे से, महाराष्ट्र से ये राज्यसभा के कोटे से चुन के आते हैं, ठीक है, महाराष्ट्र के राज्यसभा के कोटे से चुन के आते हैं ये, ठीक, ये बात याद रखिएगा, महाराष्ट्र से चुन के आते हैं, ठीक। चलिए बहुत बढ़िया। अब आगे आता है नंबर पीयूष गोयल जी का। पीयूष गोयल जी कहां से चुन के आते हैं ये आपको बताना है। पीयूष गोयल जी कहां से चुन के आते हैं और पीयूष गोयल जी के पास कौन-कौन सी मिनिस्ट्री है। पीयूष गोयल जी के पास कौन-कौन सी मिनिस्ट्री है, समझे? तो सबसे पहले तो आपका ये रेलवे मिनिस्टर है। सबसे पहले ये क्या है? रेलवे मिनिस्टर है। कहां से चुन के आते हैं फटाफट बताइएगा। दूसरा ये क्या है बताइए। अभी जो है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन वाला जो मंत्रालय था रामविलास पासवान जी के पास, उनके निधन के बाद ये पीयूष गोयल जी को मिल गया है। तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन जो राशन कार्ड वाला है वो वाला जो है इनके पास जो है मंत्रालय चला गया है। सार्वजनिक वितरण वाला मंत्रालय इनके पास आ गया है। पब्लिक जितना भी रामविलास पासवान जी के पास मंत्रालय था वो सब यहाँ आ गया है, ठीक है। बहुत बढ़िया जी हाँ, बहुत बढ़िया। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, कॉमर्स और industry, ministry of commerce and industry भी इनके पास है। बहुत बढ़िया, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री भी इनके पास है। रामकृष्ण जी कॉरपोरेट अफेयर इनके पास है।
देख लेना एक बार, चेक करना, कॉर्पोरेट वाला इनके पास मेरे हिसाब से नहीं है। कॉर्पोरेट वाला तो निर्मला सीतारमन जी के ही पास होगा, है ना। चलिए क्लियर है। तो बिल्कुल ये भी कहां से चुन के आते हैं? ये भी महाराष्ट्र से चुन के आते हैं, ये भी महाराष्ट्र से ही चुन के आते हैं, महाराष्ट्र से ही चुन के आते हैं। तो ये सारे मंत्रालय किसके पास है? पीयूष गोयल जी के पास है। ये जो रिसेंट में चेंज हुए हैं वो सभी मंत्रालय मैंने बता दिए। सावंत जी वाला गया था जावड़ेकर जी के पास, वो बता दिया। आ, गोपी नारी ये जो है रामविलास पासवान जी वाला चला गया था पीयूष गोयल जी के पास, ये बता दिया। हरसिमरत कौर वाला चला गया था किसके पास? नरेंद्र सिंह तोमर के पास, वो बता दिया। ठीक है, क्लियर। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। और कौन कौन सा मंत्रालय? चलो महेंद्र नाथ पांडे के पास, अब सिंगल पोर्टफोलियो वाला देख लेते हैं। महेंद्र नाथ पांडे जी ये कौन सा मंत्रालय संभालते हैं? महेंद्र नाथ पांडे जी ये कौन सा मंत्रालय संभालते हैं, बताओ फटाफट। ये चंदौली से चुन के आते हैं, चंदौली से चुन के आते हैं। ये कौन सा मंत्रालय संभालते हैं? स्किल डेवलपमेंट, ये स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर है। कौन से मिनिस्टर है? स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर है। ठीक है, clear. Good morning Mukesh Kumawat ji, good morning. Smriti Irani, Smriti Irani, Smriti Irani Amethi से चुन के आई हैं राहुल गांधी जी को हरा के, और ये टेक्सटाइल मिनिस्टर भी हैं, कपड़ा मंत्री भी हैं, टेक्सटाइल मिनिस्टर भी हैं, और अभी मेनका गांधी जी की जगह इनको मंत्रालय मिल गया है आ, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, यानी women and child development, women and child development minister भी कौन है? यही है। चाइल्ड डेवलपमेंट मिनिस्टर भी कौन है? यही है। ठीक है, क्लियर है, बहुत बढ़िया। और कौन कौन से मंत्री बच गए हम लोग के? नितिन गडकरी, नितिन गडकरी जी कहां से आते हैं? नागपुर से। ये कौन से मिनिस्टर हैं? ये रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है, रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर है।
और कौन कौन से मिनिस्टर हैं? ये एमएसएमई मिनिस्टर भी हैं, ये एमएसएमई मिनिस्टर भी हैं, है ना। और कौन कौन से मिनिस्टर है भाई, बता फट बताइएगा। और नागपुर से चुन के आते हैं, जहां आरएसएस का मुख्यालय है, जहां पे क्या है, आरएसएस का मुख्यालय है। उसके बाद आता है नंबर निर्मला सीतारमन जी का। निर्मला सीतारमन जी कौन सी मिनिस्टर है? फिनेंस मिनिस्टर है, फिनेंस मिनिस्टर है। और ये कहां से चुन के आती हैं, फटाफट बताइएगा। और ये कॉरपोरेट अफेयर मिनिस्टर भी हैं। और ये क्या है? कॉरपोरेट अफेयर मिनिस्टर भी है, कॉरपोरेट अफेयर मिनिस्टर भी है। ठीक है, बिल्कुल गजेंद्र शेखावत, बहुत बढ़िया, जल शक्ति मंत्री है गजेंद्र शेखावत को इस बार पहली बार देश का कोई, भारत का पहला जल शक्ति मंत्रालय कौन बना है, मंत्री कौन बना है? गजेंद्र शेखावत बने। बहुत बढ़िया, गजेंद्र शेखावत बने हैं जल शक्ति मिनिस्टर। जल शक्ति मिनिस्टर जोधपुर से चुन के आते हैं। कहाँ से चुन के आते हैं? जोधपुर से चुन के आते हैं।
निर्मला सीतारमन फाइनेंस मिनिस्टर और आ, बिल्कुल, और कहाँ से चुन के आती निर्मला सीतारमन? कर्नाटका से आती है, कर्नाटका से, कर्नाटका के राज्यसभा के कोटे से आती हैं। ठीक है, क्लियर है। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन यहीं पे रखते हैं, है ना। और कल फिर मुलाकात होगी आपकी, नौ बज चुके हैं तो अब अगले सेशन का टाइम हो गया होगा, तो बिल्कुल यहाँ पे ही रखते हैं आज का सेशन। कल फिर कुछ स्टैटिक फैक्ट्स लास्ट में डिस्कस करेंगे या फिर कुछ आपका बैंकिंग के इकोनॉमी के टर्म्स डिस्कस करेंगे। ठीक है, ब्लैक बोर्ड अच्छा था, ठीक है, ब्लैक बोर्ड पर ही करेंगे, ठीक है, ब्लैक बोर्ड पर ही करेंगे। Thank you so much, यही तो मैं आपसे फीडबैक जानना चाहता हूँ, बता दिया करिए। Thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, जय exampur कर विजय exampur.